नमस्कार। कभी भी लड़ाई झगड़ा हो या कुछ भी नॉर्मल बात हो, आप गुस्से में कुछ भी बात करो, बस एक बात का जरूर ध्यान रखना, कभी भी अपने शब्दों में गाली का प्रयोग मत करना। अपने शब्दों में अशब्द शब्द किसी को मत बोलना। ध्यान रखना, लोग आपकी लड़ाई भूल जाएंगे, लोग आपका गुस्सा भूल जाएंगे, लेकिन आपके द्वारा बोले गए अशब्द, आपके द्वारा बोली गई गाली, माँ बहन की गाली, वो कभी नहीं भूलेंगे। वो मरते दम तक ये गाली याद रखेंगे। इसलिए जब भी आपसे किसी से कोई बात हो, तू तड़ाक की बात हो, या फिर कोई गुस्से में आप किसी से बात करो, या फिर आप किसी से नाराज हो, तो किसी को भी गलत शब्द मत करना, किसी को भी गाली मत देना, क्योंकि ध्यान रखना, कुछ शब्द ऐसे होते हैं ना जो बिना चोट पहुंचाए, बिना ब्लड निकले हुए दिल को चोट पहुंचाते हैं, दिल पर वार करते हैं। और दिल पर ऐसा वार करते हैं ना कि वो वार कभी भरा नहीं जा सकता, वो घाव कभी भरा नहीं जा सकता। आपने बड़े-बड़े ग्रंथ देखे होंगे, रामायण, महाभारत, राम और रावण का युद्ध हुआ, पांडव और कौरवों का युद्ध हुआ, इतने बड़े दुश्मन थे वो एक दूसरों के, लेकिन क्या कभी उन्होंने मां-बाप की गाली निकाली एक दूसरे को? क्या उन्होंने अपने शब्दों में कभी गाली का प्रयोग किया? नहीं किया। राम ने रावण को मारा, रावण ने कितना ही बुरा किया भगवान के प्रति, लेकिन भगवान ने कभी भी उसको अशब्द नहीं कहा। भगवान ने कभी भी उसको मां बहन की गालियां नहीं निकाली रावण को। कौरव और पांडव कितने दुश्मन थे, कितनी लड़ाई थी, लेकिन क्या कभी कौरवों ने पांडवों को गाली निकाली? क्या कभी पांडवों ने कौरवों को मां बहन की गाली निकाली? नहीं। जब इन्होंने अपने शब्दों में गाली का प्रयोग नहीं किया, इन्होंने अब सब, अपने शब्दों में कभी भी अशब्द नहीं बोले, तो फिर आप क्यों बोलते हो? व्यक्ति को माफ किया जा सकता है, अगर वो गुस्सा करता है या कुछ लड़ाई झगड़ा किए करता है तो उसको माफ किया जा सकता है, लेकिन कोई मां बाप तक की कोई गालियां निकालता है ना, तो उसको माफ नहीं किया जा सकता। ध्यान रखना, कितनी लड़ाई हो जाए आपकी, कितने आप गुस्से में हो, कभी भी गाली का प्रयोग मत करना। कभी भी ऐसी मां बहन की गालियां किसी को मत निकालना, क्योंकि ये दिल में बहुत बड़ा घाव करती है। और जब ये ऐसा घाव करती है ना, तो ये घाव कभी भरा नहीं जाता है। इसलिए जब भी कभी लड़ाई हो, जब भी आप गुस्से में हो, कुछ भी हो, अपनी जुबान पर कंट्रोल रखना। कभी भी अशब्द किसी को मत निकालना, कभी भी मां बहन की गालियां किसी को मत देना, वरना आप जीवन भर पछताते रहोगे। क्योंकि एक बार गालियां आपने किसी को दे दी ना, तो वह गालियां वापस आप नहीं ले पाओगे। सिर्फ रिग्रेट करोगे, सिर्फ पश्चाताप करोगे।